इस विडियो में हम देखेंगे कि broadcast channel कैसे create करेंगे excel sheet से और contact कैसे upload कर सकते हैं सबसे पहले समझते हैं कि broadcast channel क्या होता है broadcast channel is a group of customers है जिसको आप bulk में messages भेजना चाहते हैं आप एक बार में unlimited लोगों को messages भेज सकते हैं Contacts upload करने के लिए सबसे पहले एक excel sheet prepare करनी होगी उसमें customer के name and number और channel name होने चाहिए Excel का format कुछ इस तरीके लिखेगा first column name, second column phone number, third column channel name यह आप प्लीज एंशॉर कीजिए कि यह column name exactly same होने चाहिए यहाँ पे अब हम customer की details enter करते हैं यहाँ पे हमने customer का name and number enter कर दिया है अब हम channel name डालेंगे आप multiple channels एक excel sheet में बना सकते हैं जो customers को जिस channel में रखना है वहाँ पे उस channel name को हम enter कर सकते हैं तो अभी के लिए जो first two customers हैं अभी शेक एन रितम इनको मैं test channel 1 में रखूँगा और जो third है उसको मैं test channel 2 में रखूँगा लेट्स एंटर दे नेम contact अप्लोड करने से पहले हमें ये ensure करना है कि जितने भी numbers हैं उन सब में 91 होनी जरूरी है मतलब country code होना जरूरी है हमारे case में Indian customers हैं तो यहां पर सारे number में 91 होना चाहिए अब आपके पास हो सकता है कि एक excel sheet हो जिसमें कि पहले से दो चार सो पांच हजार दस हजार customers का data आपके पास तो उन सारे numbers में 91 डालना बहुत difficult होगा अगर एक एक करने जाए तो उसके लिए बहुत simple सा excel का formula हम use करेंगे equal to concatenate91, comma और सबसे पहला जो number है उसको select करेंगे bracket close और enter कीजे अब आप notice करेंगे कि यहां पर इस number के साथ 91 अटाच हो गया है simply यहां पर double click कीजे सारे numbers में अटाच हो जाएगा अब इसको copy करना है पहले वाले पर आके paste special values अब आप notice करेंगे सारे number में 91 add हो जुका है इस वाले को हम यहां पर delete कर देंगे इस excel sheet को save करते हैं अब double click पर वापस आते हैं और वहां पर upload करते हैं double click पर आने के बाद आपको broadcast channel tab में जाना है three dots पर click करना है वहां पर first option आएगा import contact from excel इस पर click करने के बाद आपको जो file आपने save की है उसको हमें यहां पर import करना है इस पर click करेंगे और open button पर click करते हैं यहां पर contacts upload हो जाएंगे हमारा दूनों channel create हो गया है और उसमें members भी दिख रहे हैं अगर देखता है तो हम इस channel पर click करेंगे channel name पर जाएंगे और यहां पर हमारे वो सारे customers जो इस channel में listed हैं उनका नाम यहां पर हमें दिख जाएंगे तो इस तरीके से हम एक broadcast channel बना सकते हैं उसमें सारे customers को रख सकते हैं messaging के लिए अब हम देखेंगे कि अगर हमें और भी numbers add करने हैं without excel sheet तो कैसे करेंगे अपने mobile phone के contacts जो हैं हमारे पास उसको अगर हमें add करना है तो हम कैसे करेंगे उसके लिए सबसे पहले mobile phone open करना है double tick app open करना है double tick open करने के बाद three lines पर जाएं broadcast channel अब जिस भी channel में हमें और members को add करना है वहां पर जाके उस channel को open करके add participant को button लिए उसको open करना वह उसके click करने के बाद अपके phone के सारे contacts दिलता है अब इस channel 1 में हमने सिर्फ 2 contacts आ लिकी अगर हमें और दी contacts add करना है for example मैंने एक contact सेलेक्ट किया अपनो phone contact में और यहांपर मैंने add किया तो यह कुछ के सब्सक्री के से सब्सक्री नंबर एंड करने हैं विदाओ एक्षिक्षिए थांक यू सो मुच आपना है विए अपना है